नमस्कार दोस्तों, मैं Satish Yadav YouTube channel yoga master satish में आज आपका पुनः एक बार हार्दिक स्वागत अभिनंदन। तो दोस्तों, मैं आज आपके लिए एक इतना अहम वीडियो लेकर आ रहा हूँ, क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ वाले जो सीबीएसई बोर्ड से संबंधित जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए वीडियो अंत तक देखना पड़ेगा। अंत तक देखोगे तभी आपको ये पूरा वीडियो समझ में आएगा, तो वीडियो में अंत तक बने रहें। जो नए स्टूडेंट्स आए हैं, जो नए, वो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जो नीचे बेल आइकॉन देख रही है उसको ज़ोर से दबा दो, तोड़ दो और फेंक दो। स्टूडेंट्स, मैं आपको फाइल जो होती है वो होती है पाँच नंबर की, और वो हम किस प्रकार से बनाते हैं, जो हम Record File आप देख रहे हो, ये Record File मैं आपको बताता हूँ किस प्रकार से हम इसको बनाते हैं। कवर चढ़ाना, क्योंकि कवर चढ़ाते हैं तो जो अगला एक्सटर्नल आता है उस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। और ये फाइल बढ़िया अगर आपकी फ़ाइल होगी तो उसका मन पहले ही प्रसन्न हो जाएगा और आपसे कम से कम क्वेश्चन में आपका पीछा छूट जाएगा। कम को बताता हूँ, इसके अंदर सबसे पहले आपके ये फर्स्ट पेज होता है, सर्टिफिकेट होता है, इसको आपका नाम हो गया, यहाँ पे बढ़िया एक फ़ोटो लगाना चाहिए पूरा, ये इसको बढ़िया हमें लिखना चाहिए। उसके बाद में फिर होती है ये इंडेक्स। इंडेक्स के अंदर भी हमें डेट वाइज इसके अंदर पूरी इंडेक्स हमने क्या क्या लिखा है वो पूरी इसके अंदर लिखनी है। फिर उसके अंदर आगे हम करते हैं, ये देखो इसने कितनी शानदार, गर्ल्स ने बहुत ही सुंदर फाइल तैयार की है। इसके अंदर अब हम शुरुआत करते हैं। ये जो एक साइड में हम लिखने, लिखने का पेज होता है, एक साइड में जो ब्लैंक होता है, इस पर हमें लगानी होती है पिक्चर। तो हर पेज के अंदर ज़्यादा पिक्चर भी नहीं लगानी है हमें, जैसे पूछी गई है जिससे रिलेटेड होती है वो हमें पिक्चर लगानी है। तो अब हमें इसके अंदर लिखना क्या-क्या है, तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, Record File के अंदर फिटले, फिटनेस टेस्ट होता है, एडमिनिस्ट्रेशन फॉर ऑल आइटम्स। उसके अंदर जैसे आ गया आपको फिफ्टी मीटर स्टैंडिंग स्टार्ट या फिफ्टी मी-, फिफ्टी मीटर डैश रेस हो गई। उसके बाद में होता है सिक्स हंड्रेड मीटर रेस या सिक्स हंड्रेड मीटर वॉक पैदल। उसके बाद सीट एंड रीच टेस्ट हमें करना है, उसका लिखना है। उसके बाद होता है पार्शियल कर्ल अप, तो उसके बारे में हमें पूरा लिखना है। वो आपकी बुक के अंदर जो ट्वेल्थ की बुक है आपकी Physical Education की, उसके अंदर ये सब एक चैप्टर के अंदर मेजरमेंट वाले में दिया हुआ है। उसके बाद होता है पुशअप्स, गर्ल पुशअप्स होता है वो बॉयज़ के लिए होता है। फिर होता है मॉडिफाई पुशअप्स जो गर्ल्स के लिए, गर्ल्स कर नी बैंड करने के बाद में जो गर्ल्स करती है वो इनके लिए मॉडिफाई किया गया है पुशअप्स, उसके बारे में लिखना है। फिर स्टैंडिंग ब्रॉड जंप इसके बारे में लिखना है। फिर एजिलिटी के लिए फोर इंटू टेन मीटर जो शटल रन होती है उसके बारे में हमें लिखना है। ये हो गया। उसके बाद फिर अगला होता है कोई भी एक दो आसन के हमें बेनिफिट्स, उसके विपरीत हमारे शरीर पर क्या प्रभाव पड़ते हैं, क्या उसके लाभ हैं, कब नहीं करना चाहिए, कब हमें करना चाहिए, कोई भी एक हमारी एक बीमारी के लिए, डिजीज़ के लिए जो बुक के अंदर आपके <coughs> दी हुई है, उस एक डिजीज़ पर दो योगासन करने हैं। फिर उसके बाद में हमें लिखना है any one game of your choice out of the list, जो भी हमारी जो इसके अंदर लिस्ट दी गई है उसके अनुसार मैंने आपको पहले बताई है, वो टोटल, टोटल गेम में से एक उसका हमें कोई भी एक गेम लिखना है, तो उसका हमें पूरा फील्ड बनाना है, फील्ड का मेजरमेंट लिखना है, उसकी क्या क्या इक्विपमेंट होते हैं वो लिखने हैं, पूरे रूल्स, टर्मिनोलॉजीज और एंड स्किल्स उसके क्या क्या है, ये बहुत ज़्यादा महत्व रखता है। तो हमें जो भी हम गेम लिख रहे हैं उसके हमें स्किल्स हमें अच्छी तरह से आने चाहिए, ये लिखने हैं। फाइल पूरी कंप्लीट फाइल इसने कितनी सुंदर तरीके से ये लिखे हैं, ये कितने सुंदर बहुत ही अच्छी बनाई है। तो आप भी नीट एंड क्लीन ध्यान रखना, नीट एंड क्लीन एकदम लिखाई हमारी साफ़ होनी चाहिए। अक्सर बच्चे क्या करते हैं कि लेके दूसरों की और कॉपी कर देते हैं। कॉपी भी करो तो उसको भी बड़े हिसाब से, क्योंकि अक्सर देखा गया है कि स्टूडेंट्स जब लिखते हैं तो वो एंड, एंड टाइम के अंदर जब एंड आ जाता है, जब एग्जाम सिर पे आ जाते हैं, जब लिखने की कोशिश करते हैं, एक दूसरे की मांग के लिखते हैं या कॉपी उसकी कॉपीराइट सीधा कर देते हैं। वही फाइल आपको Record File पूरी मैंने बताई है किस प्रकार से इसको मेंटेन करना है। ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो जिससे कि आपके सभी साथियों को फ़ायदा मिल सके। लाइक करो, कमेंट करो। धन्यवाद। Thanks students.